तो नमस्कार दोस्तों मार्केट काफी interesting मौड पे closing दिया है विकली closing अर यह weekly closing काफी मैने रखता है जिस तरह से market ने closing दिया है आप देख सकते हैं 2513 में weekly time पे closing दिया है जो एक positive sign 2513 को बार-बार यब respect दे रहा है मार्केट यहां पर sustain करने की कोशिस कर रहा है यह रेसिस्टेंस जब बन जाएगा सपोर्ट तब मार्केट में अच्छी तेजी देखने को मिलेगी और अप्रील के नेक्स्ट पहला वीक तो पार हो गया दूसरा वीक एक सांदार तेजी रहने वाली है पूरा मन्त कैसी रहेगी नेक्स्ट वीक कैसा रहेगा आए सारे बिनुओं पर डिसकस करेंगे इससे पहले अगर आप वीडियो देख रहे हैं लाइक से सब्सक्राइब कमेंट जरू करें यह देखे 22,500 को एक रेसिस्टेंस बना के करें कोटेक बैंक एसबी लाइब एसडेशी बैंक बहुत दिनों से बंद पड़ा हुआ तो सोया हुआ था वह जाग गया है जिसके रीजन से बैंक निप्ति अच्छा पर्फॉम कर रहा है बजाज फिंसव बज्दी एपसी लाइब यानि फिनैंसियल सेक्टर काफी अच् अब निप्टी बैंक का बात करें देखिए 432 पॉंट का सांदार तेजी रहा कल के वीडियो पे अगर आप कल देखें होंगे तो हमने किलियरली डिसक्स किया था कि 48,000 पार्ट जैसे ही करेगा 48,000 पांसो और 37,000 का लेबल बैंक निप्ति में देखने को मिलेगा 50,000 का इसका रिजन रहा जो बैंकिंग सक्टर रहे काफी सपोर्ट किये और जो निप्टी के दिगज माने जाते हैं HDFC वो सबसे ज़्यादा सपोर्ट कर रहे थे और 1.5% तेज था इसी का नतीजा बैंक निप्टी पे भी देखने को मिला 432 पॉंट का सांदार तीजी था अब नेक्स्ट विक क्या प्रैस सेट अप बैठ रहा है क्या कहना चाह रहा है आए सारे विद्वों पे डिसकस करें इससे पहले अगर आप वीडियो देख रहे हैं लाइक से सब्सक्राइब कमेंट जरू करें विकली टैंपरेम पे देखिए 25500 को ब्यूटिफिली रिस्प है नहीं होगी 2513 को पार नहीं किया है यहीं से कि बार बर्रिस्पैक्ट देके殼 मार्केट क्लोजिंग दिया है विकली टैंप क्या विकली टैंप फ्रैम पे 225ời के ऊंपर क्लोजिंग हो जाता तब तुं बहुत ऑच्छा सायन पर फिर विडियु 2513 में आके क्लोजिंग होना मार्केट के स्ट्रेंद को बता आ रहा है आप देखिए वीकली टाइम प्रेम पे एक दो तीन तीन कंटिनुवस ली वीकली टाइम प्रेम पे है यह ग्रीन केंडल बना यह यानि 2513 को एक रेसिस्टेंस मानके मार्केट काफी अच्छा तरीके से इसको रिस्पेक्ट दे रहा है यह बहुत ही अच्छी साइड है 2513 तो 2513 के उपर जैसे ही मार्केट अब निकलेगा पॉजिटिव केंडल बनेगा यहां पे एक अच्छा तेजी देखने को मिलेगा और फिर 2800 तक का भी लेबल हमें देखने को फिर मिल सकता है तो 22800 के लिए रेडी रहना चाहिए हमें क्यों रेडी रहना चाहिए 2513 को ब्यूटिफुली रिस्पेक्ट मार्केट दे रहा है तो यह जो लेबल है आप देखेंगे मल्टिपल टाइम यह देखिए रेसिस्टेंस यहां द और पांच छे चे ट्रेडिंग सेशन से छे वीक से यह चे ट्रेडिंग सेशन नहीं है छे वीक है छे वीक से छे सब्ता से 22513 को टच करके मार्केट नीचे आ जा रहा है अब हम जानते हैं कि जैसे ही यह रेसिस्टेंस अगर सपोर्ट बन जाएगा यानि 22513 के ऊपर निकल जाएगा एक सांदार तेजी नेक्स्ट वीक देखने को मिल सकती है निप्टी पे 22,800 के लिए आपको रेडी रहना चाहिए और हो सकता यह 23,000 कर लेवल भी टच कर जाए क्योंकि इसका जो हमने डिसकर्स किया था अब यहां पर देखेंगे वीकली टैम फ्रेम पे काफी और फ्लैग प्लैट का ब्रेक आउट क्यों देखने को मिलेगा यह देखें यह हुआ अप पॉल यह हुआ और यह हुआ प्लैग प्लैटर यहां पर देखिए बन रहा है कि लिए दीख रहा है आपको अग यहाँ पे देखेंगे इसका जो गैप है यह गाप कितना का है यह लेबल है यहां पर इसके यहां पर देखना होगा इसका जो लेबल है यह है 21,900 और इधर है 22,500 21,900 और यहां नीचे का लेबल पर अगर आजाए यह बहुत नीचे हो जा रहा है यह लेबल हो जाएगा 21,300 21,300 काफी नीचे है लेकिन इसका यहां पर देखें मल्टिपल टाइम सपोर्ट रेश्टेंस लिया है यह लेबल क्या है यह लेबल है 21,900 का यह 22,000 का लेबल आप इसको पगड़ सकते हैं 21,900 का लेबल है तो 21,900 का लेबल को एक देखिए यहां पर इसको फ्लैग मनिये और यह पॉल मनिये तो अगर इसका 21,900 और 22,500 यानि करिब करीब 600 पॉइंट का यह जो है गैप हो रहा है अगर 600 पॉइंट का यहां गैप हो रहा है तो 600 पॉइंट निप्टी उपर जाने की त्यारी करेगा यानि 22,500 और 21,950 यह 600 पॉइंट अगर 22,500 यह 600 जोड़ दिया जाता है तो करीब-करीब 30,000 निप्टी जाने की त्यारी कर रहा है 22,500 में अगर 500 जोड़ देते हैं तो 30,000 जाने की त्यारी निप्टी करने की कोशिस करेगा अगर यह पॉलन फ्रेग का ब्रेक आउट होता है तो तो किलियरली दिख रहा है की 3000 का लेबल हमें मिल सकता है देखने को अगर यह पॉलन फ्लेक निटार ब्रेक प्रेक आउट होती है तो यह कर्किलि टैंप प्रेम पर यह करें अगर हम बात करें मंतली टैंप यह यह देखें अएक यह मैना नोंबर दिसंबर यह लिए जैनवरी यह फर्वरी मार्च और अभी हम अपरील मैना में asons continuously मार्केट आप आप अप ट्रेंड में है स्बेसा काफी कम देखने को मिलनता है कि पांच महने से मार्केट के प्रेंड में यहां पे यहां पर देखें है 1-2-3-4 एक लेकिन एक केंडल बना अब यहां पर दिखेंगे एक दो तीन या यहां रेट केंडल बना बना है यहां पर भी अगर आप दिखेंगे एक दो तीन चाहर 5 bean continues green candle बनाया बहुत ज्यादा चांसे je एक, दो, तीन, चार, पांक, छे, साथ, यहाद कि कभी-कभी केवल ग्रिन केंडल ही बना है, तो मार्केट में यह चीज देखना होगा, बहुत ही कम चांसे होती है, बहुत कम ऐसे दिन होते हैं, जब कंटिनिवसली ग्रिन केंडल बनता है, तो यह जो अप्रिल सीरीज है, क्य मार्केट अब नहीं दिशा देगी, जो हमने भी डिसक्स किया कि पॉलन फ्लेग पेटन का ब्रेक आउट होगा, तो यह क्या 30,000 का लेबल तक जाएगा, क्या यह अप्रिल में 30,000 चला जाएगा, यह देखने वाली बात होगी, फिलाल 22530 में मंतलिक टाइम फ्रेम पे यह क्लोजिंग दिया है, नहीं अभी 6 तारीक है, पुरा महना अभी इतने में समय है, तो पुरा महना में यह क्या ग्रिंग केंडल में क्लोजिंग होगा, यह यह प्रोफिट बुकिंग आईगी, यह देखना होगा, फिलाल अगर 22530 के उपर मार्केट निकलता है, एक अच्छ है, तो 22800 हो सकता है, नेक्स्ट वीक की देखने को हमें मिल जाए, तो यह चीज हमें समझनी होगी, 22530 के उपर निकलने से, हमें 22800 का लेबल देखने को मिल सकता है, और जैसा कि अभी पॉलन फ्लेक का ब्रेक आउट का बात कर रहे थे, वीकली टाम प्रेम पे, तो एक अच होता है, अब यहाँ पर देखेंगे, डेली टाम प्रेम पे, किलियरली काफी अच्छा, 22530 को रिस्पेक्ट दे रहा है, मार्केट, अब यहाँ पर देखेंगे, कितने ट्रेडिक से से, 22530 को रिस्पेक्ट दिया है, यह एक यू कप भी बना रहा है, यहाँ टाइम पास कर रहा है जो मार्केट के positive strength को दिखा रहा है आप देखेंगे यहां पर यह एक यू यानि कब पैटर्न बना हुआ है कब पैटर्न अगर आप देखेंगे कब पैटर्न यहां पर कितने दिनों से केवल ग्रिन केंडल बना है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस दस ट्रेडिंग से से मार्केट ग्रिन केंडल बना रहा है बार बार यहां पर देखेंगे ग्रिन केंडल बना रहा है अब 22513 को एक बार क्रॉस भी करने की कोशिस किया है लेकिन वह सफल नहीं हुआ है तो उसको सफल होने के 22,513 को देली टाइम प्रेम पे निकलना पड़ेगा यहां से और 22513 को निकलने से नहीं चलेगा वहां पर टाइम इस्पेंड करना हो यहांनि 2530 के उपर क्लोजिंग चाहिए डेली टाइम फ्रेम पर जो एक बार किया लेकिन वह सस्टेंड नहीं किया तो 22,513 को जैसे ही यहां पर क्रोस करेगा तब हमें 22,800 के लेवल देखने को मिलेगा अब यहां पर यू पैटर्न जो बना यह कब जो बन रहा है यह एक अच्छी साइन है कब का अगर आप देखेंगे यह कब बना है अब कब का यहां पर जो गेप है यह देखें 22,513 का नेकलाइन है इसका डाउन ट्रेंड में आप देखेंगे यह करीब करीब 21,922 का यानि 500 पॉइंट का गेप है इस कब का तो 22,513 अगर 500 जोड देते हैं तो 30,000 निकल के आ रहा है तो 30,000 तक निप्टी जाने की कोशिस करेगा यह विकली टाइम पर दीख रहा है और यह डेली टाइम पर दीख रहा है यानि निप्टी को अगर उपर जाना है तो 22,513 के उपर निकला खुगा और यहां पर अगरन सो और हमें 22800 से 30,000 तक का लेबल दिखा सकता है यह weekly time frame पे clearly दिख रहा है तो 22513 को पार करता है यहां कब pattern का breakout होगा तो 22800 और 30,000 का लेबल यह weekly time frame पे भी दिख रहा है monthly time frame पे भी दिख रहा है और daily time frame पे भी दिख रहा है तो काफी positive sign है next week एक अच्छी निप्टी मेरे लिए देखने को मिल सकता है अब आते हैं 15 minutes के time frame पे देखे किस तरह से price setup बैठा है और कहां पे यहां पे एक position create किया जा सकता है यह समझने की कोशिस करते हैं इसके लिए फिम नासी retracement का यूज करते हैं अब यहां पे पुरा setup निकल के आए यह देखिए यह कि अब पुरा setup निकल के आगिया आप यहां पर देखेंगे यह जो लेबल है कि 22513 का लेवल को वाईजर जो एक दिन जो आप अभी हमने डिस्कुस किया था 22500 को पार करके 2600 तक गया था लिए वास तस्टेन नहीं कर पाया अब यहां देखेंगे कि कल के दिन में भी मार्केट में एक तेजी देखने को मिली लेकिन वहां पर सस्टेन नहीं कर पाया 22513 के उपर नहीं निकल पाया अब यहां पर बार यह 22513 और जो लाइप टाइम हाई था इसका 22600 का एक बार बार एक डेसिस्टेंस जोन दीख रहा है अग मार्केट को अगर उपर जाना है 15 मिल्स के टाइम प्रेम पे 22600 के उपर निकलना पड़ेगा यहां पे 15 मिल्स की कैंडल बनाना पड़ेगा तभी पॉसिबल है कि हमें फिर 22600 के उपर अगर निकल जाता है तो 22800 का लेबल देखने को मिल सकता है तो यह काफी पॉजिटिव चीज है जो हमें देखनी होगी 22500 के उपर 2600 के उपर 15 मिर्स के टाइम प्रेम पे एक हमें क्या चाहिए 15 मिर्स के टाइम प्रेम पे ग्रीन केंडल चाहिए ग्रीन केंडल का अगर हाइट टुटता है तो एक अच्छी पोजिटिव हमें मार्केट में 22800 इसली देखने को मिल सकता है इस तरह के क्यैंडल जाएए 22 यह जो लेबल है 600 का माल यहां केंडल बनता है फिर इस तरह से ग्रिन केंडल बनता है एक अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है सेलिंग कहां पर आएगा यह हमने डिसक्स कर लिया 22,500 के उपर अगर ग्रिन केंडल बनता है तो बहुत पोजिटिव तेजी आ सकती है सेलिंग देखे इस लेबल पर आ सकती है यह लेबल हमें याद रखना चाहिए कल भी हमने डिसक्स किया था 22,435 तो 22,435 का लेबल जो है हमारे लिए काफी इंपोर्टन लेबल है अगर यह 22,435 का लेबल उपर निकल तूट जाता है इस लेबल पर डिक्लाइन हो जाता है नेगेटिव केंडल का लोड उड़ जाता है तब एक अच्छी फॉल फिर मार्केट में देख सकते हैं और यह फॉल कहां तक आ सकती है यह 22,332 तक आ सकती है यह फॉल तो 22,435 को गर नेगेटिव केंडल बनता है 22,332 के लिए रेडी रना चाहिए और यहां पर अगर ग्री तो 22,500 का लेबल भी हमें देखने को मिल सकता है अगर 2435 के उपन पॉजिटिव केंडल बन जाता है पॉजिटिव केंडल का ब्रेक आउट हो जाता है तो हमें एक तेजी भी देखने को निट्टी पे मिल सकती है अब नेस्ट हम डिसकस कर लिए हैं यह मंतली विकली डेली ट क्लोजिंग दिया है लाइफ टेम हाई के आसपास है और इसका अगर ब्रेक आउट होता है तो मार्केट में अच्छी तेजी देखने को मिलेगी अब यह देखेंगे 22,453 है पूरा मंत अभी क्लोजिंग होने बाकी है अब यह देखना होगा कि इसके उपर सस्टेन कर पाता हमार्केट काफी एच्छा रिस्पेक्ट दे रहा है कि आफ आते हैं विख टेम के अच्छा रिस्पेक्ट दे रहा है और अच्छी सैंद यह है कि लाइफ टेम हाई के असपास तर्जिंग दिया है उन्हे इसका अगर ब्रेक आउट देखना है यह ब्रेक आउट जैसे ही होगा फिर मार्केट में अच्छी बैंक निफ्टी में तेजी देखने को मिलेगी जो 50,000 का लेवल दिखा सकता है अब यहां पर किलियर ली दिख रहा होगा यह डबलू पैटर्न बन रहा है यह यह डबलू पैटर्न का जैसे ही ब्रेक आउट हो ही ब्रेक आउट होगा पचास जर्क लेवल वीकली टैम प्रेम पे हमें देखने को मिलेगा तो वीकली टैम प्रेम पे काफी अच्छा क्लोजिंग दिया है डबलू पैटर्न का ब्रेक आउट का भी साइन दिख रहा है उसको जस्ट 48493 के उपर सस्टेन करना होगा क्यों न कि लिए दिख रहा है यहां पर भी एक यू पैटर्न बना हुआ है यानि कब बना हुआ है अब यह कब का जैसा अभी हमने विकली टैम फ्रेम पे निप्टी पे डिस्कस किया यहां पर भी आप देखेंगे यह कब जो है यह कब ब्यूटिफुली इस नेकलाइन को तोड़ा है अब इसका जो हाई है यह है 48493 यह जो लेबल है 48494 को जैसे ही यह निकलेगा यहां पे एक अच्छी तेजी फिर मार्केट में देखने को मिल सकती है अब क्यों देखने को मिल सकती है अब ये जो हमने discuss किया था यह कप का gap है है कि कप का gap कितना होता है आप यहां पर देखेंगे कप का यह gap area कितना कप का gap area इसका जो कपeger जो bottom है ये दीख रहा है छी आलिस जार 200 का और हाइ और दालिस जार 493 का है यानि करीब करीब 2,000 पॉइंट का तो 48,493 में 2,000 का जो जोड़ दीजिए तो करीब करीब 50,500 तक का बैंग निप्टी का टार्गेट निकल के आ रहा है तो 50,500 तक बैंग निप्टी जा सकता है बसरते इसके ऊपर सस्टेन करें जहां पें क्लोजिंग दिया है काफी अच्छी जगह पें लाइट यहां की जगह पर कुलोजिंग है अब इस यूजो कब बना है कब पैटन का ब्रेक आउट होना बागी है इसके पाद वैंग निफ्टी में एक अच्छी तेजी दिखने को मिलेगी जो पचासजार पचासजार का लेबल और पचासजार पांत सो का लेबल तक बैंग निफ्टी दिखा सकता है यह डेली टैम प्रेम पे किलियरली दिख रहा है अब आते हैं 15 मिट्स के चार्ट में कहां सपोर्टर कहां रेस्टेंस ले रहा है आई यह समझने की कोशिस करते हैं इसके लिए फि का हाई यह 48,500 का लेबल है तो किलियरली है 48,500 की ऊपर जैसे ही निकलेगा एक अच्छा ब्रेक आउट हमें मिलेगा और फिर हमें 50,000 का लेबल तक भी देखने को मिल सकता है यानि 48,000 का लेबल काफी important है 48,500 का लेबल जैसे ही निकलेगा पचास जर का लेबल हमें देखने को मिल सकता है गिराबट कहां पर आएगी यह जो जोन है यह मुल्टिपल टाइग सपोर्ट रेस्टेंस लिया है यह देखे 48,000 का लेबल है 48,000 का लेबल से ही एक अच्छी तेजी देखने को मिली है अगर इसके नीचे सस्टेंड नहीं करते हैं यहां से अगर नेगेटिव केंडल बन जाती है तब एक फॉल देखने को मिल सकता है और यह फॉल हमें फिर 47,000 तक ले जा सकती है तो फॉल कहां पर आएगी आपको यहां तक लिए तक लेबल और से ताली जाते होती है तो देखने को मिलेगा लेकिन अगर मार्केट में तेजी आनी है मार्केट में अगर एक बहेंकर तेजी आनी है तो यहां पर सस्टेंड करना होगा यहां पर ग्रीन केंडल बनना होगा ग्रीन केंडल का हाई टूटना होगा तब एक अच्छी तेजी देखने को मिलेगी और फिर हमें 50,000 का लेबल पचाशार पांचों का लेबल भी देखने को मिल दखता है अगर यहां से डेकलाइन आती है तो हमें फिर रेडी रहना क्योंकि यहीं से दिखिये मार्केट जो है मुब किया था एक अच्छा मूमेंट देखने को मिला दा अब इस लेबल पर किसी भी रिजन से एकर यहां मिल जाती ग्रीन व केंडल मन जाता है तो फिर हमें पिए इस लेबल तक भी देखने को मिल चकता है तो हमेसा यह है रहन की डरनपती रखनी है एक अच्छा मुमेंट में व машती में डेखने ऊफ्रीय में देखने को मिले तो सारे वंवाब दिश्कस Caroline किया श्युक्ति चार्ट में वे हाइए ostribella को यह अधिकि पार कि इसा रहे गा यह देख नहीं हो अब 49 पॉपर दिखा रहा है कि हम सो मार्केदिंग खुलेंगे हलाकि आज मार्केट बंद रहेगा कल मार्केट बंद रहेगा अमरिकन मार्केट का देख लेते हैं कहां क्लोजिंग दिया है 307 पॉइंट का देखिए डॉजांस में तीजी था अब देखना होगा मंडे को किस तरह से मार्केट रिस्पेक्ट करता है इस तरह डाटा को कैसा लगा जानकारी लाइक से सब्सक्राइब कमेंट को पर जुरूब बताएं मिलते हैं किसी और एक वीडियो पे तब तक के लिए जैहिंद बंदे मात रहें